हाय दोस्तों, मैं हूं SIRAJ और आप लोगों का स्वागत है मेरे चैनल SIRAJ TECH SOLUTION में। आज हम आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाले हैं TCS NQT जो मई में कंडक्ट होने वाला है, उसके लिए सबका मेल में एक मेल भेजा गया है Infrastructure Readiness चेक का। ये Infrastructure Readiness चेक हम लोग को कैसे करना है, ये देना मैंडेटरी है या नहीं, अगर देना मैंडेटरी है तो इसके लिए क्या-क्या सेटअप की ज़रूरत है, कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम का ज़रूरत है और बहुत सारा स्टेप इसमें दिया गया है, कौन सा टाइमिंग में हम लोग इसको देंगे, मीन्स चेक करेंगे Infrastructure Readiness, और कौन सा डिटेल्स देकर हम लोग को लॉगिन करना है, सारा प्रोसेस इस वीडियो में हम आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं मेल में क्या दिया गया है। पहले क्या लिखा गया है, डियर नाम दिया गया है SIRAJ मोल्ला, मतलब जो सब्सक्राइब किया है उसका नाम। देन क्या लिखा गया है, thank you subscribing TCS NQT May 2021, you had chosen to write the exam in remote assessment mode at home. Your participation in infrastructure readiness check is a mandatory step for you to be allowed to take the exam remotely from home. क्यों हम लोग को IRC test देना पड़ रहा है? क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट हम लोग क्या चॉइस किए हैं, होम सेंटर, मीन्स अपना घर में बैठ के हम लोग एग्जाम देना चाहते हैं, क्योंकि अभी कोविड सिचुएशन बहुत ही ख़राब हो चुका है, इसका वजह से सब अपना घर में एग्ज़ाम देना चाहता है, इसकी वजह से सब रिमोट असेसमेंट सिलेक्ट किया है। तो रिमोट असेसमेंट देने से पहले हम लोग को तो अपना सिस्टम चेक कर लेना होगा कि जो सिस्टम से हम लोग एग्ज़ाम देंगे वो सिस्टम इस एग्ज़ाम के लिए कंफर्टेबल है या नहीं, अगर नहीं है तो उसमें क्या-क्या ज़रूरत है, ये सारा चीज़ हम लोग इसमें चेक कर पाएंगे। और ये IRC test इसीलिए मैंडेटरी है क्योंकि इसी में हम लोग चेक कर पा रहे हैं कि कैसे हम लोग एग्ज़ाम देंगे और कौन सा सिस्टम रिक्वायरमेंट का ज़रूरत है, जिस सिस्टम में हम लोग एग्ज़ाम दे रहे हैं वो कंफर्टेबल है या नहीं, इसमें चेक हो जा रहा है। अगर IRC test आप लोग नहीं देंगे तो एक्चुअल जो एग्ज़ाम है उसमें आप लोग बैठ नहीं पाएंगे, वो दिया हुआ है मेल में, देख लेते चलिए। इसका बाद क्या दिया गया है, please find the below link and credential to take the infrastructure readiness check and other instruction to take the test. Then exam link, इसमें क्लिक करते देखिए यहाँ पे candidate instruction and log in process, इसका एक पीडीएफ भी दिया गया है, एक वीडियो भी दिया गया है। पीडीएफ को ओपन करके आप लोग देख सकते हैं कि कैसे आप लोगों को लॉगिन करना है। देखिए सारा इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है।
पहले का एक मेरा वीडियो बना हुआ है इसका ऊपर, उसमें सारा हम डिस्कस किए पॉइंट टू पॉइंट जितना सारा है कि कैसे हम लोग सेटअप करना है, अगर कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो एग्जाम का टाइम हम लोग को कैसे कम्युनिकेशन करना है, इसको लेकर एक बड़ा वीडियो मेरा बना हुआ है। थर्टी फाइव मिनट्स या थर्टी टू मिनट्स लगभग है वो वीडियो, आप लोग उसको डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं, इसका डिस्क्रिप्शन में हम उसको दे देंगे। और क्या बोला गया है, please don't take the IRC check from mobile phone. आप लोग आईआरसी चेक मोबाइल फ़ोन से मत कीजिएगा। रजिस्ट्रेशन टाइम मतलब आईआरसी चेक करने से पहले 15 मिनट्स प्रियर हम लोग को क्या करना होगा, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना होगा। जैसे यहाँ पे आईआरसी डेट दिया गया है, आप लोगों का भी उसमें डेट शो करेगा, जो डेट में आप लोगों को दिया जाएगा उसी डेट में आप लोगों को आईआरसी चेक करना है। और टाइमिंग भी जैसे यहाँ पे मेंशन किया गया है five P M to seven P M, ऐसे आप लोगों का भी मेंशन रहेगा मेल में। There is a registration step that start at time mention above. क्या बोला गया है, रजिस्ट्रेशन स्टेप हम लोग को करना है जैसे टाइम मेंशन किया गया ऊपर में उसी हिसाब से। Once you complete the registration you can take the IRC at the IRC timing mention. क्या बोला गया है, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाने के बाद जैसे यहाँ पे टाइमिंग मेंशन किया गया इसी टाइमिंग में हम लोग आईआरसी टेस्ट दे सकते हैं। This test will take about fifteen to thirty minutes to complete. ये टेस्ट पंद्रह से तीस मिनट टाइम कंज्यूम करेगा। While you provide with a shift duration above, you can always log in any time during the window and take this test. क्या बोला गया, five P M to seven P M के अंदर कभी भी आप लोग लॉग इन करके ये टेस्ट दे सकते हैं। In case you miss the registration timing it is not a problem. बोला गया है ये जो फिफ्टीन मिनट्स प्रीयर आप लोगों को रजिस्ट्रेशन का बात बोला गया था आईआरसी टेस्ट के लिए, ये अगर आप लोग मिस कर जाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब आप लोगों का आईआरसी टेस्ट का टाइमिंग दिया गया उसी टाइमिंग में ही आप लोग रजिस्ट्रेशन करके आईआरसी टेस्ट दे सकते हैं। और क्या बोला गया है, in case you face any technical challenges और still have question और clarification please reach out through live chat available on the login page. For immediate assistant live chat support will be available only during the IRC timing indicate above. क्या बोला जा रहा है, जब आईआरसी टेस्ट आप लोग देंगे उस टाइम में अगर आप लोग कुछ टेक्निकल इशू फेस करेंगे तो आप लोग वहाँ से लाइव चैट में अपना इशू बताकर आप लोग हेल्प ले सकते हैं। Participation in this infrastructure readiness check is mandatory to verify your computer laptop readiness to take the online exam successfully from home. क्या बोला गया है कि आईआरसी टेस्ट मैंडेटरी है। पहले हम जैसे आप लोगों को बताया कि आप लोग जो सिस्टम में एग्जाम देंगे उस सिस्टम को वेरीफाई करना जरूरी है। If you are not participating in the IRC on the date mention below, you will not be allowed to take the actual exam from home. IRC test अगर आप लोग नहीं देंगे तो आप लोग एक्चुअल एग्जाम घर से बैठकर नहीं दे सकते हैं।
Note that this check is only ensure your system compatibility for taking the exam at home and not a practice test for actual exam. Actual exam question paper pattern will be different. सिर्फ इस चेक हम लोग किस चीज़ के लिए कर रहे हैं, ये सिर्फ IRC test मीन्स हम लोगों का सिस्टम कंपेटेबल है या नहीं है सारा देखने के लिए। यह प्रैक्टिस टेस्ट भी नहीं है और जो एक्चुअल एग्जाम होगा वो उसका पैटर्न डिफरेंट रहेगा। We strongly recommend you to participate in IRC as per given schedule. क्या बोला गया है कि स्ट्रांगली वो लोग रिकमेंड कर रहा है कि IRC test हम लोग आराम से जो टाइमिंग में दिया गया है उसी टाइमिंग में दे। सिस्टम स्पेसिफिकेशन कुछ दिया गया है, वेब कैम रहना चाहिए, माइक्रोफोन रहना चाहिए और launcher for respective operating system, मतलब कुछ लॉन्चर हम लोग को डाउनलोड करना है एग्जाम देने के लिए। वो लॉन्चर का लिंक नीचे दिया हुआ है, उसको लेकर भी हम लोग डिस्कस करेंगे। इंटरनेट बैंडविड्थ 5 एम बी पी एस चाहिए और डिस्क स्पेस 100 एम बी चाहिए। स्टेप टू कंप्लीट क्या दिया गया है, क्लिक ऑन लिंक, इस लिंक पे क्लिक करना है। Copy paste the link in the browser, यही लिंक को हम लोग कॉपी करना है, देन यहाँ पे पेस्ट करना है simply. Then start the assessment, log in credential as mention in the above email, अपना NQT ID और अपना मोबाइल नंबर देके लॉगिन करना है। Then note down the unique key generated, उसका बाद हम लोग यूनिक जो की जनरेट होगा उसको नोट डाउन करना होगा। देन हम लोग को क्या करना होगा, जो लॉन्चर का लिंक यहाँ पे दिया गया है हर एक ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से, जो लोग का जैसा ऑपरेटिंग सिस्टम रहेगा उसी को सिलेक्ट करके उसी लॉन्चर को आप लोग को डाउनलोड करना होगा। ये लॉन्चर ओपन होने के बाद ही जो आप लोगों का की जनरेट होगा यूनिक की, उसको यहाँ पे पेस्ट करना है, देन स्टार्ट टेस्ट करना है। ये सारे स्टेप हम प्रीवियस जो NQT हुआ था उसमें भी हम डिस्कस किए हैं। अगर आप लोग डिस्क्रिप्शन में देखना चाहते हैं कि कैसा आप लोग को अटेंड करना है, सारा प्रोसेस प्रीवियस सारा वीडियो में भी दिया हुआ है। NQT का जो प्लेलिस्ट है उस प्लेलिस्ट में जाके आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नया वीडियो लेकर। अगर मेरे वीडियो आप लोग को अच्छा लगा तो please like comment share and subscribe, hit the bell icon and get the latest video update.